नमस्कार, इस चैनल में आप सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में SSC GD and Ssc mts exams का रीजनिंग के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो upcoming SSC GD and Ssc MTS exams के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि इसी टाइप को क्वेश्चंस को समझने में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए, अगर 58 multiplied by 12 is equal to 4 है, 37 multiplied by 96 is equal to 5 है, 11 multiplied by 20 is equal to 2 है, तो यहाँ पर 42 multiplied by 12 is equal to क्या होगा वही पूछा गया है क्वेश्चन में। देखिए 58 multiplied by 12 is equal to 4 कैसे आएगा, यहाँ पर क्या करेंगे, 58 का 5 प्लस 8 करेंगे, उसके साथ ही यहाँ पर 12 का दो डिजिट को भी यहाँ पर जोड़ेंगे, मतलब 1 प्लस 2 जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, 13 plus 1 14 plus 2 is equal to 16 हो जाएगा। तो अभी यहाँ पर 16 को अगर स्क्वायर रूट कर देंगे तो 4 आ जाएगा, ठीक है। देखिए 4 है। उसके बाद यहाँ पर भी सेम है, देखिए 37 का 3 प्लस 7 करेंगे प्लस 96 का 9 प्लस 6 कर देंगे तो यहाँ पर 10 plus 9 19 plus 6 is equal to 25 हो जाएगा। 25 का स्क्वायर रूट करेंगे तो 5 आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर भी सेम है, 1 प्लस 1 2 प्लस 2 4, तो 4 का अगर स्क्वायर रूट करेंगे तो 2 आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो अभी देखिए यहाँ पर आंसर क्या आएगा, 42 multiplied by 12 is equal to क्या होगा, बहुत ही आसान है, 42 का 4 प्लस 2 करना है और 12 का 1 प्लस 2 करना है, तो यहाँ पर जोड़ेंगे तो 6 plus 3 is equal to 9 हो जाएगा। 9 का स्क्वायर रूट करेंगे तो 3 हो जाएगा, 42 मल्टीप्लाइड बाई 12 का वैल्यू, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक वेन डायग्राम का क्वेश्चन है। यहाँ पर doctors, lawyers and rich persons है, तो यहाँ पर इन तीनों के अंदर इन ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन बेस्ट रिलेशनशिप रिप्रेजेंट करेगा वही पूछा गया है क्वेश्चन में। देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। Doctors, lawyers and rich persons, ये देखिए ये तीनों ही अलग है। यहाँ पर डॉक्टर्स जो होता है, डॉक्टर्स डॉक्टर्स जो होता है, ये अगर डॉक्टर्स का सर्कल है, डॉक्टर्स अलग है, यहाँ पर लॉयर्स अलग है, ठीक है, लॉयर्स अलग है, तो ये दोनों अलग है। लेकिन यहाँ पर रिच पर्सन जो है ये दोनों ही हो सकता है, मतलब कुछ डॉक्टर यहाँ पर रिच पर्सन बन सकता है और कुछ लॉयर भी यहाँ पर रिच पर्सन बन सकता है। सभी डॉक्टर्स यहाँ पर रिच नहीं होता है और सभी लॉयर्स भी यहाँ पर रिच नहीं होता है, ठीक है। तो सबसे बेस्ट रिलेशनशिप हो जाएगा इन तीनों के अंदर ऑप्शन डी। ये अगर डॉक्टर का सर्कल है और यहाँ पर ये अगर लॉयर का सर्कल है और मिडिल में ये अगर रिच पर्सन का सर्कल है, तो यहाँ पर कुछ डॉक्टर रिच पर्सन है, कुछ लॉयर भी रिच पर्सन है, लेकिन यहाँ पर सभी डॉक्टर रिच पर्सन नहीं है, सभी लॉयर भी रिच पर्सन नहीं है, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर ऑप्शन डी सबसे बेस्ट रिलेशनशिप बनेगा इन तीनों के अंदर, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। अगर टी ओ I R का कोड 70 है, एच ए टी ई का कोड 42 है, तो यहाँ पर सेट का कोड क्या होगा वही पूछा गया है क्वेश्चन में। देखिए टी ओ आई आर, इसका कोड 70 कैसे आएगा? न्यूमेरिकल ऑर्डर में अगर लेटर्स को लिखेंगे तो यहाँ पर टी आता है ट्वेंटी नंबर में, उसके बाद ओ आता है फिफ्टीन नंबर में, उसके बाद आई आता है नाइन्थ नंबर में एंड are आता है एटीन नंबर में। इन नंबर्स को अगर जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? 62 हो जाएगा। लेकिन टी ओ आई आर का कोड 70 है। टी ओ आई आर के अंदर देखिए फोर नंबर ऑफ लेटर्स है, इसलिए यहाँ पर मल्टीप्लाई बाई अगर टू करेंगे तो यहाँ पर एट हो जाएगा। ये एट सिक्सटी टू के साथ अगर जोड़ेंगे तो 70 मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हेड का कोड भी सेम तरीके से आएगा। हेड का एच आता है एट नंबर में, उसके बाद ए आता है फर्स्ट नंबर में, टी आता है ट्वेंटी नंबर में एंड ई आता है फिफ्थ नंबर में। तो मतलब यहाँ पर जोड़ेंगे 25 plus one, twenty six plus eight is equal to thirty four. लेकिन यहाँ पर हेड का कोड कितना है? 42, मतलब यहाँ पर भी फोर नंबर ऑफ लेटर्स है तो four multiplied by two is equal to eight, यहाँ पर 34 के साथ जोड़ना है तो 34 के साथ 8 अगर जोड़ेंगे तो 42 मिल जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद सेट का कोड क्या होगा? देखिए एस कितना नंबर में आता है, एस आता है 19 नंबर में, उसके बाद ई आता है फिफ्थ नंबर में एंड टी आता है ट्वेंटी नंबर में। इन नंबर्स को अगर जोड़ेंगे 25 plus nineteen is equal to forty four हो जाएगा। अभी देखिए यहाँ पर सेट के अंदर थ्री नंबर ऑफ लेटर्स है तो थ्री के साथ multiplied by two is equal to six यहाँ पर जोड़ेंगे 44 के साथ, तो 44 plus six is equal to fifty हो जाएगा सेट का कोड, ठीक है। तो ऑप्शन सी में है 50, तो 50 हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन को देखिए, अगर फिफ्टींथ अगस्त 2011 मंडे था तो यहाँ पर सेवनटीन सितंबर 2011 कौन सा दिन था वही पूछा गया है क्वेश्चन में। देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें देखना है अगस्त मंथ कितना दिनों का होता है। अगस्त मंथ 31 डेज का होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फिफ्टींथ अगस्त मंडे था, तो फिफ्टींथ अगस्त के बाद अगस्त मंथ में रिमेनिंग डेज, रिमेनिंग डेज कितना हो जाएगा, यहाँ पर 31 से 15 को माइनस करना है तो 16 हो जाएगा यहाँ पर रिमेनिंग डेज अगस्त मंथ में, ठीक है, समझ में आ रहा है। रिमेनिंग डेज है यहाँ पर 16, उसके बाद सितंबर आता है, यहाँ पर 17 सितंबर बोला गया है, मतलब 16 के साथ यहाँ पर 17 को जोड़ेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 33। अभी देखिए ये जो 33 आया है, 33 डेज, इसको 7 से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार बार जाएगा तो 28 हो जाएगा और 5 हो जाएगा यहाँ पर रिमाइंडर, ठीक है। तो ये रिमाइंडर को क्या करना है, फिफ्टींथ अगस्त 2011 मंडे था तो ये मंडे के साथ, मंडे के साथ यहाँ पर प्लस फाइव करना है, मतलब मंडे के पाँच दिन बाद जो दिन आएगा वही हो जाएगा यहाँ पर सेवनटीन्थ सितंबर 2011 का दिन, ठीक है। तो मंडे के पाँच दिन बाद आता है सैटरडे, तो मतलब यहाँ पर सैटरडे हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक नंबर सीरीज है, यहाँ पर मिडिल में देखिए क्वेश्चन मार्क, तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर जो नंबर्स है इन नंबर्स के अंदर रिलेशन को देखना है। सबसे पहले जीरो है, उसके बाद सिक्स है। देखिए अगर वन का क्यूब करेंगे तो यहाँ पर वन होता है, उससे अगर वन माइनस करेंगे तो जीरो हो जाएगा। उसके बाद देखिए सिक्स है, मतलब टू क्यूब करेंगे तो 8 हो जाएगा, माइनस अभी 2 कर देंगे तो 6 मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद 24 भी सेम तरीके से आएगा, अभी 3 क्यूब करना है तो 27 हो जाएगा, माइनस अभी 3 हो जाएगा, 1 2 3 4 ऐसे माइनस होते जा रहा है, मतलब यहाँ पर 24 आ जाएगा। उसके बाद 60 भी सेम तरीके से आएगा, मतलब 4 cube is equal to sixty four होता है, माइनस 4 हो जाएगा, मतलब 60 आ जाएगा। अभी यहाँ पर क्या होगा, देखिए 5 क्यूब हो जाएगा, 5 cube is equal to one twenty five, अभी माइनस फाइव हो जाएगा, मतलब one twenty five minus five is equal to one twenty हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क की जगह करेक्ट आंसर। उसके बाद 210 मतलब 6 क्यूब हो जाएगा, 6 cube is equal to two hundred and sixteen minus six is equal to two hundred and ten, ठीक है। तो क्वेश्चन मार्क की जगह 120 हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर दो क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन देखिए 32, 24 एंड 8, इन तीनों नंबर्स के अंदर जो रिलेशन है इन ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शंस का नंबर्स के अंदर सेम रिलेशन होगा। देखिए यहाँ पर 32, 24 एंड 8 है, तो 32 से अगर माइनस एट करेंगे तो 24 हो जाएगा। अभी 24 से अगर माइनस सिक्सटीन करेंगे तो 8 हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर भी सेम रिलेशन ढूंढेंगे, 42 से अगर माइनस एट करेंगे तो कितना हो जाएगा, 34 होगा। 34 से माइनस सिक्सटीन करेंगे तो कितना होना चाहिए, यहाँ पर 18 होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर देखिए 16 है, मतलब ऑप्शन ए गलत हो जाएगा। उसके बाद 24 से माइनस एट करेंगे तो 16 हो जाएगा, 16 से माइनस सिक्सटीन कर देंगे तो 0 आ जाएगा, तो मतलब यहाँ पर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए 4, 10 एंड 15 है, तो 4 4 के साथ अगर मल्टीप्लाइड बाई 2 करेंगे तो 8 हो जाएगा। अभी 8 के साथ प्लस 2 कर देंगे तो 10 मिलेगा, ठीक है, नेक्स्ट नंबर मिल जाएगा। उसके बाद 10 के साथ मल्टीप्लाइड बाई 1.5 अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो 15 हो जाएगा, ठीक है। ये सेम रिलेशन यहाँ पर भी फॉलो करना है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए में देखिए 3 के साथ मल्टीप्लाइड बाई 2 करेंगे तो 6 हो जाएगा, उसके साथ प्लस 2 करेंगे तो 8 आना चाहिए यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर 6 है, मतलब ऑप्शन ए गलत है। उसके बाद देखिए 2 के साथ मल्टीप्लाइड बाई 2 करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 4, प्लस 2 करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 6, मतलब यहाँ पर 8 है, मतलब ऑप्शन बी भी गलत है। उसके बाद ऑप्शन सी में देखिए 5 multiplied by two is equal to ten plus two is equal to twelve है। उसके बाद देखिए 18, 12 के साथ मल्टीप्लाइड बाई अगर 1.5 करेंगे तो 18 भी मिल जाएगा, तो मतलब देखिए यहाँ पर ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए यहाँ पर Y T O J is to X S N I है, इस साइड पे देखिए W R M H is to question mark है, तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा लेटर्स का ग्रुप आएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए वाई टी ओ जे के साथ एक्स एस एन आई का जो रिलेशन होगा, डब्ल्यू आर एम एच के साथ क्वेश्चन मार्क की जगह जो लेटर्स का ग्रुप आएगा उसका भी सेम रिलेशन होगा। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम यहाँ पर देखेंगे, देखिए y है, y के साथ ये x का रिलेशन को देखेंगे, मतलब y के आगे, y के आगे x आता है, मतलब माइनस वन हुआ है, ठीक है। उसके बाद देखिए t है, t के आगे यहाँ पर क्या आता है, s आता है, तो यहाँ पर भी माइनस वन हुआ है। उसके बाद o है, o के आगे यहाँ पर भी माइनस वन होके n हुआ है, ठीक है। उसके बाद देखिए j है, j से i मतलब यहाँ पर भी माइनस वन हुआ है, ठीक है। तो इस साइड पे भी सेम हो जाएगा, w है, r है, m है एंड h है, तो सब में माइनस वन हो जाएगा, minus one minus one minus one. तो माइन डब्ल्यू के आगे कौन सा लेटर आता है, वी आता है। उसके बाद आर के आगे कौन सा लेटर आता है, आर के आगे क्यू आता है, एम के आगे आता है एल एंड एच के आगे आता है जी। तो मतलब यहाँ पर आंसर हो जाएगा वी क्यू एल जी, ठीक है। V Q L G option A में है, ऑप्शन ए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा वही पूछा गया है क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम इसको रो वाइज सॉल्व करेंगे। फर्स्ट रो में देखिए three nine twenty seven and thirty two है, तो इन चारों नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या है। सबसे पहले ये थ्री के साथ अगर मल्टीप्लाइड बाई थ्री करेंगे तो नाइन हो जाएगा, ये नाइन के साथ मल्टीप्लाइड बाई थ्री करेंगे फिर से तो यहाँ पर ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। अभी ट्वेंटी सेवन के साथ प्लस फाइव कर देंगे तो थर्टी टू आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। यहाँ पर भी सेम है, फोर के साथ मल्टीप्लाइड बाई थ्री करेंगे तो ट्वेल्व हो जाएगा, twelve multiplied by three is equal to thirty six हो जाएगा, plus five is equal to forty one हो जाएगा। तो अभी यहाँ पर आंसर क्या आएगा, देखिए यहाँ पर सिक्स के साथ मल्टीप्लाइड बाई थ्री करेंगे तो एटीन हो जाएगा, eighteen multiplied by three is equal to fifty four. तो अभी यहाँ पर फिफ्टी फोर के साथ प्लस फाइव करना है तो फिफ्टी नाइन हो जाएगा क्वेश्चन मार्क की जगह करेक्ट आंसर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर बोला गया है कि बीता हुआ परसों अगर संडे था तो आने वाला परसों कौन सा दिन होगा, वही पूछा गया है क्वेश्चन में। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए संडे था, संडे था, यहाँ पर बीता हुआ परसों मतलब संडे से अगर प्लस टू जाएंगे, मतलब प्लस टू फॉरवर्ड में जाएंगे तो यहाँ पर टू डे मिल जाएगा। मतलब आज का दिन कौन सा हो जाएगा, आज का दिन कौन सा दिन होगा, संडे के दो दिन बाद यहाँ पर होता है मंडे, उसके बाद ट्यूसडे। तो यहाँ पर आज का दिन है ट्यूसडे, डे आफ्टर टुमारो कौन सा दिन होगा, देखिए यहाँ पर भी प्लस टू करना है, मतलब ट्यूसडे के साथ दो दिन आगे जाना है, ट्यूसडे के बाद आता है वेडनेसडे, उसके बाद आता है थर्सडे, तो मतलब यहाँ पर थर्सडे हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा वही पूछा गया है क्वेश्चन में। यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम इसको कॉलम वाइज सॉल्व करेंगे। फर्स्ट कॉलम में फाइव थ्री एंड ट्वेल्व है, तो इन तीनों नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या बनेगा, देखिए यहाँ पर फाइव के साथ ये थ्री को पहले मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन हो जाएगा। अभी ये जो थ्री है ये थ्री को यहाँ पर माइनस कर देंगे तो ट्वेल्व मिल जाएगा नीचे का नंबर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर थर्ड कॉलम में भी सेम हो जाएगा, twelve multiplied by nine is equal to one hundred and eight minus nine करेंगे तो यहाँ पर नाइन्टी नाइन हो जाएगा। उसके बाद आंसर क्या आएगा, देखिए सेवन मल्टीप्लाइड बाई सिक्स करेंगे तो फोर्टी टू आ जाएगा, 42 से अगर 6 माइनस कर देंगे तो 36 हो जाएगा क्वेश्चन मार्क की जगह करेक्ट आंसर। ठीक है, इस वीडियो में किसी भी क्वेश्चन को अगर समझने में कोई दिक्कत हो तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं कोशिश करूंगा उस क्वेश्चन को आपको फिर से समझने का। वीडियो को अच्छा लगा तो जरूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम इस टाइप का और भी वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे।